Welcome to BizTak, मैं हूं रूपांजलि और आज हम लोगों का टॉपिक है health insurance का कवरेज कितना होना चाहिए। जब हम लोग health insurance लेते हैं तो अक्सर सोच में पड़ जाते हैं कि कवरेज कितने की होनी चाहिए। आपको क्या लगता है, पांच लाख की कवरेज सही होगा या दस लाख, या शायद आपको और ज्यादा कवरेज चाहिए? Health insurance का कवरेज जब आप डिसाइड करोगे तब आपको बहुत सारा चीज ध्यान में रखना पड़ेगा। ऐसी बात नहीं है कि एक चीज देख के आपको health insurance कवरेज आप चूज कर सकते हो, तो काफी सारे चीजों को आपको ध्यान में रखते हुए आपको कवर डिसाइड करनी पड़ेगी। याद रखें, जितने आज का कवरेज है उतना शायद कल काफी नहीं होगा, इसीलिए आपको आज या आने वाले कल के बारे में सोचते हुए कवरेज अमाउंट को तय करना चाहिए। आइए देखते हैं कि health insurance कवरेज चूज करते वक्त आपको क्या-क्या चीज दिमाग में रखनी चाहिए। नंबर वन, ट्रीटमेंट्स के खर्चे। दवाइयों के खर्चे दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। दवा, डॉक्टर की फीस, हॉस्पिटल का खर्चा वगैरह इतना महंगा हो गया है कि पांच से सात दिन का हॉस्पिटलाइजेशन में लाखों का बिल आ सकता है। आपको ये बढ़ते खर्चों को ध्यान में रखना होगा और अनुमान लगाइए कि बेसिक ट्रीटमेंट्स जैसे अपेंडिसाइटिस, गॉल ब्लैडर एक्सेट्रा, इसका खर्चा भी क्या कितना हो सकता है, उसके हिसाब से आपको चुनना चाहिए कि आपको कितने का health insurance कवरेज लेना चाहिए। नंबर टू, इन्फ्लेशन। आज जो मेडिकल कॉस्ट्स है वो कल बढ़ेंगे क्योंकि मेडिकल इन्फ्लेशन खर्चों को बढ़ाती है। क्या आज से दस साल पहले के खर्चे में आज का ट्रीटमेंट आपको हो सकता है? नहीं, राइट? मेडिकल इन्फ्लेशन को ध्यान में रखना इसीलिए जरूरी होता है। आपका कवर ऐसा होना चाहिए कि आज के साथ-साथ कल के बढ़े हुए खर्चे को भी वो कवर कर सके। नंबर थ्री, डिपेंडेंस। अगर आपके परिवार में बाकी सदस्यों को भी खर्चा आप ही उठाते हो तो आपको ज्यादा कवरेज लेना चाहिए। ऐसा इसीलिए क्योंकि अगर एक साल में दो या तीन लोग एक साथ हॉस्पिटल में भर्ती हो, होते हैं, जैसे हम लोग कोविड के टाइम पे देखे हैं, तो ज्यादा अमाउंट का क्लेम आपका हो सकता है, इसीलिए उतने कवरेज का सम इंश्योर्ड आपके पास होना चाहिए। नंबर फोर, मौजूद कवरेज। या यदि आपके पास पहले से एक health insurance पॉलिसी है या फिर आपके ग्रुप, अ, या फिर एम्प्लॉयर ने आपको कोई health insurance कवरेज दे चुका है तो आप कम कवरेज ले सकते हो, क्योंकि बाकी जो insurance कवरेज की जरूरत है वो आपका health insurance कवरेज कवर कर सकता है। नंबर फाइव, आपके प्रेफरेंस का हॉस्पिटल। आप किस हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट करवाना चाहते हो, आप उस हॉस्पिटल में कितना रूम रेंट है, कितना खर्चा हो सकता है, इसको अनुमान लगाने के बाद आप एक health insurance कवरेज का टोटल अमाउंट तय कर सकते हो। अगर आप महंगे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट लेने पसंद करते हो तो आपका कवरेज ज्यादा होना चाहिए, उस हिसाब से होना चाहिए कि आपका कवरेज उस, उसको कवर करे।
नंबर सिक्स, आपकी उम्र। आपकी और आपके परिवार के सदस्य की उम्र भी आपको ध्यान में रख के आपको कवरेज चूज करना चाहिए। बढ़ती उम्र के साथ आपको आपका बीमारी होने का चांस भी ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप 40 से ज़्यादा हो तो आपको, या फिर आपके फैमिली में कोई 40 से ज़्यादा है तो आपका हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज उस हिसाब से आपको बढ़ाना चाहिए। नंबर सेवन, आपकी लाइफस्टाइल। अगर आपकी लाइफस्टाइल ऐसी है जिससे आपको तनाव या टेंशन रहता है तो आपको ज्यादा कवरेज की जरूरत है। उसी तरह अगर आप स्मोकिंग या ड्रिंकिंग रेगुलरली करते हो तो बीमारी का खतरा भी बढ़ जाता है और ज्यादा सम इंश्योरेंस की जरूरत होती है। नंबर एट, आपके फैमिली की मेडिकल हिस्ट्री। आपको या आपके परिवार के किसी सदस्य को कोई बीमारी रही है तो कवरेज ज्यादा चाहिए। अभी भी अगर आप या आपके परिवार के सदस्यों किसी बीमारी के ग्रस्त में हो तो आपको ज्यादा कवरेज की जरूरत है। नंबर नाइन इज अफोर्डेबिलिटी. ज्यादा सम इंश्योरेंस अच्छा होता है, लेकिन आपके पॉकेट के हिसाब से होना चाहिए। इतना आपको हेल्थ इंश्योरेंस की प्रीमियम होनी चाहिए कि आप हमेशा दे सको, क्योंकि हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम आपके एज के साथ बढ़ता रहता है एंड आपको पूरी जिंदगी वो हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम देना चाहिए। तो इसीलिए इत, इतना एक्सपेंसिव भी नहीं होना चाहिए कि आप उसको नहीं ले सके। इन सभी बातों को ध्यान में रख के आपको एक हेल्थ इंश्योरेंस का कवरेज चूज करना है चाहिए जो आप कंफर्टेबली पे कर सके। काफी कंपनीज आपको हेल्थ इंश्योरेंस कैलकुलेटर की सुविधा देती है। इन कैलकुलेटर्स में आप अपने डिटेल्स अगर आप फिल करते हो तो एक आइडियल हेल्थ इंश्योरेंस अमाउंट आपको बताएगा। आप इन कैलकुलेटर्स की सहायता ले सकते हैं कवरेज कैलकुलेट करने के लिए। इसके अलावा एक सिंपल सा फॉर्मूला भी है जो आप यूज कर सकते हो। इस 50% of your annual income plus last three years of your hospitalisation expenses. इसका ये मतलब है
अगर आपका सालाना इनकम 10 लाख रुपया है और उसका 50 परसेंट यानी 5 लाख रुपया, और लास्ट तीन साल में अगर आपका मेडिकल खर्चा हुआ है दो लाख रुपया, तो पांच लाख प्लस दो लाख यानी सात लाख का मिनिमम हेल्थ इंश्योरेंस का कवरेज आपके पास होना चाहिए।
सो हेल्थ इंश्योरेंस लेने से पहले ध्यान रखें कि आपकी कवरेज काफ़ी होनी चाहिए कि आपके मेडिकल खर्चों को आपकी पॉलिसी उठा सके और आपको अपने पॉकेट से खर्चा ना करना पड़े।